नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड वाज चलम आप सभी का स्वागत है फ्रेंड मैं आप सभी से बताना चाहूंगा कि आज हम लोग जो है जो 2018 में प्रिवियस येर कोश्चन का जो हमारा कटाफ गया था आज हम लोग इसके बारे में हम पर डिसकस करने वाले हैं और मैं आप सभी से बताना चाहूंगा कि जो भी हमारे साथ ही बिहार स्टेट पाउर गोल्डिंग कम्पनी की तैयारी कर रहे हैं या प्रिपेशन में लगे हैं अब की बार हमारा क्या कटाफ हो सकता है और हमें कैसे तैयारी करना है इसके बारे हम लोग यहां पर डिसकस करने वाले हैं तो अगर आप लोग जो है courses join करना चाहते हैं या handle notes लेना चाहते हैं तो यह electrician को जो भी हमारे साथ ही है यह देख सकते हैं उनके लिए proper यहाँ पे handle notes बनाया गया है और आप लोगों को यह notes कैसे लेना है नीचे app कर लिंक दिया गया है वहां से जाकर ले सकते हैं तो यह हमारे handle notes क की बात की जाए अब उसके बाद हम लोग यहां पे बात करेंगे जो हमारा previous जो अभी हमारा जो syllabus है वहां किस topic से कितने questions पूछे जाएंगे तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो हमारा non-tech है वहां से 50 questions पूछा जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं कि जो हमारा हिंदी ह किस topic से 10 questions पूछे जाएंगे वो मैंने सारा कुछ ऐप में बताया हुआ है तो जो भी ऐप में course जोईन कियें बच्चे वो सभी जानते हैं कि आप लोगों के लिए जो है सारा कुछ मैंने वहां पे बताया हुआ है तो आप लोग वहां से जाके जोईन कर सकते हैं या देख स तो है अगर आप लोग फुल कोर्स जोईन करना चाहते तो 8 मार्ज तक आप लोगों के लिए फुल कोर्स लॉंच किया गया है मातर 499 में आप लोग जाए आप को डाउनलोड कर लिजिए नीचे आप का लिंक दिये गया है वहाँ से आप कोर्स जॉइन कर लिजिए नहीं तो आफर आप लोग का खत्म हो जाएगा और ये आफर जो है 999 में हो जाएगा पांच नमबर इंगलिज से आने है ये सारा आपको ध्यान देना है टेकनिकल, नौन टेकनिकल समी आपके कबर होंगे पार्ट बी में आपको ध्यान देना है कि टेकनिकल के जो थियोरिल कोश्चन है वहाँ से आपके 35 कोश्चन पूछे जाएगे 15 question numerical पूछे जाएंगे ठीक है यह आपको ध्यान देना है उसके बाद यहाँ पर जो है totally अगर हम question की बात करें तो आप देख सकते हैं 100 question पूछे जाएंगे जो कि उस time minus marky नहीं था यह भी आपको ध्यान देना है अब यहाँ पर हम लोग अगर देखें कि 2018 जो हमारा cutoff गया था वो क्या था तो मैं आपको बताना चाहूंगा जो UR के जो भी हमारे जनरल के candidate होते हैं जो जनरल में अगर हम देखें तो male candidate होते हैं उनका 98.90 परसंद गया था cutoff उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर देखें कि omen जो general में होते हैं उनका 33.43 गया था ठीक है फिर general यस्यकर बात करें तो 46 गया था और Omen में अगर हम देखें तो 8.59 गया था ठीक है फिर यहाँ ग़म देखें general का yesterday में तो 52 गया था जनरल मत बात कर सकते हैm male candidate Omen काया यहाँ पर 15.65 गया है ठीक है EBC मतलब OBC जो होते हैं 22.8 गया था उसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे जो हमारे Omen है उनका 8.88 गया था BC यहाँ पे जो है जन्रल 58 गया था Omen जो है इनका 26 गया था ठीक है BCF जो female होती है उनका यहाँ पे क्या है 11.89 गया था ठीक है उसके बाद PS जो कंडिडेट होते हैं उससारा कुछ यहाँ पे बताया गया कि कितना किसका गया था Freedom Fighter के यहाँ पे 40 दस्वन 94 कटाफ गया था तो ऐसे में कहे सकते हैं कि जो हमारा previous year जो कटाफ था वो बहुत ही कम था लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं होगा इतना आपको ध्यान दीजेगा इस बार कटाफ हाई ही जाएगा इसलिए कि बच्चों की संख्या जादा है और इसमें जो है All India के बच्चे फॉर्म को fill up करेंगे उसके बाद जो है अगर बिहार की बात की जाए तो बिहार से भी बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो काफी दिनों से वेट कर रहे हैं तो उनका भी कटाफ हाई ही जाएगा इतना आप लोग ध्यान दीजेए चाहिए SCO, OBC हो यह पर जो है आप कहें सकते हैं कि हमारे SC, ST, OBC, OBC जोइन कर लीजिए बाकी अगर यहाँ के हैंड नोर्स की अगर देखेगे तो हैंड नोर्स जो है आप लोगों के लिए जो बनाया गया है वो बहुत ही कारगर साभित होगा और इसमें हैंड नोर्स के अगर हम देखे तो बहुत से हमारे साथी अभी तक ले चुके हैं आप भी ले सकते हैं नीचे अप का लिंक दिया गया है अप में जाए हैंड नोर्स ले सकते हैं यहाँ पर मेरा कॉंटेक्ट नंबर यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर आप लोगों के सामने दिया गया है इस पे भी आप जो है मेरे पास call करके phone पे Google पे payment जो भी चाहें करके WhatsApp कर दीजेगा और वहां से आप जो है payment क्या करें वहां से करके आप ले सकते हैं तो आप लोग जो है अगर channel नहीं है तो जरूर channel को subscribe कीजेगा ताकि आने वाले स्वाई में आपको हर एक content मिल सके बाकी आप लोगों के लिए देली रात 10 मजे लाइव क्लासेश भी चलाई जा रही है आप लोग उसमें जोइन करिए और topic wise क्लासेश चलाई जा रही है अभी synchronous motor की जो है theory क्लासेश में ने कराई है अगर आप लोगों ने रहे देखा तो यूटूब पे भी जाके देख लिएगा बाकी फुल तेयारी के लिए आप पे जाईए course जोइन करिए वहाँ से आप तेयारी कर सकते हैं तो चैनल को आप लोग subscribe कर लिजेगा